तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास 12 के उर्दू का दो चैप्टर कंप्लीट करने वाले हैं, चैप्टर नंबर 32 और 33, बत्तीसवां और तैंतीसवां। ये दोनों चैप्टर पूर्ण रूप से आज के इस वीडियो में कंप्लीट होगा। एकदम मज़ेदार अंदाज में, धुआंधार अंदाज में ये दोनों चैप्टर कंप्लीट होने वाला है। और इसी वजह से मैं कहूँगी कि कंप्लीट वीडियो को देखिए, क्योंकि दोनों चैप्टर जो है ना नज़्म यानी कि कविता है। और सुनिए हमारी बात को ध्यान से। चैप्टर नंबर जो 32 है इसका नाम है Shikaste zinda ka khwab। शिकस्त का मतलब होता है हार, ज़िंदा का मतलब होता है कैद खाना, जेल, और ख्वाब का मतलब तो आप लोग जानते ही हैं, सपना। यानी कि एक ऐसा सपना, एक ऐसा ख्वाब जिसमें कैद खाने की हार हो रही हो, कैद खाने से जो कैदी हैं वो कैद खाने को तोड़ करके बाहर निकल रहे हों, वैसा सपना। यानी कि ये जो नज़्म है, ये कविता उस वक्त लिखी गई है जब हिंदुस्तान को आज़ादी दिलाने के लिए लोग संघर्ष कर रहे थे और उस वक्त Josh malih abadi मौजूद थे वहाँ पर, अपनी आंखों से ही सारे मंज़र को देखे थे, ठीक है। और जब हिंदुस्तान यानी कि भारत देश को, हमारे भारत देश को आज़ादी दिलाने के लिए लोग लड़ाइयाँ लड़ रहे थे, संघर्ष कर रहे थे, ठीक है, तो ऐसा हो नहीं सकता है कि उस वक्त के जो लेखक हैं, मुसन्निफ़, वो अपनी नज़मों में, अपनी गज़ल में, अपनी कहानियों में उस वक्त के मंज़र को ना उतारे, ठीक है। उस वक्त के जितने भी राइटर थे उस वक्त के मोमेंट को जो है ना वो अपनी कहानियों में उतारे हैं। कुछ ऐसे शायर हैं जो कि अपनी नज़मों में उतारे हैं, यानी कि हिंदुस्तान को आज़ादी दिलाने के लिए जो संघर्ष किया जा रहा था उस संघर्ष की मन मंज़रकशी की गई है। मतलब नज़्म में भी, कहीं कहीं गज़ल में भी देखने को मिलता है, कहानियाँ भी लिखी गई, ठीक है, उसके बाद से मजमून भी लिखा गया, ठीक है। तो उसी में से एक शायर हैं Josh malih abadi, इन्होंने भी उस मंज़र को देखा था जब लोग भारत देश को आज़ादी दिलाने के लिए संघर्ष कर रहे थे और उस वक्त के मोमेंट को जो है ना ये नज़्म में उतारे हैं, यानी कि इस नज़्म में उस वक्त के मोमेंट की मंज़रकशी की गई है, ठीक है। तो इस नज़्म को पढ़कर प्रत्येक लाइन का अर्थ यानी कि मीनिंग मैं आप लोगों को बताऊंगी, टेंशन फ्री रहिए। किसी भी तरीका का इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछता है ना तो आप लोग छोड़कर नहीं आएंगे, ये मैं आप लोगों को विश्वास दिलाती हूँ। बस आप लोग को कंप्लीट वीडियो को देखना है, ठीक है। थोड़ी सी वीडियो लंबी हो सकती है क्योंकि दो चैप्टर हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं ना। तो सबसे पहले समझते हैं Josh malih abadi, यानी कि इस नज़्म के जो शायर हैं, यानी कि इस चैप्टर के जो लिखने वाले हैं मुसन्निफ़, वो हैं Josh malih abadi। तो इनके बारे में थोड़ा बहुत डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है, चलिए इनके बारे में थोड़ा बहुत डिटेल्स समझ लेते हैं, उसके बाद से मैं इस नज़्म का मीनिंग बताऊंगी, आप लोग टेंशन फ्री रहिए। तो चलिए स्टार्टिंग में तो मैं आप लोगों को कहूँगी कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर करना है। चैनल पर नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। और लाइक करना तो आप लोगों को भूलना नहीं है, लाइक करके जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर कर देना है। चलिए समझते हैं Josh malih abadi का रियल नेम शब्बीर हसन खां है। Josh malih abadi के नाम से ये क्यों मशहूर हो गए? क्योंकि इनका तखल्लुस था जोश, यानी कि शेर व शायरी के लास्ट लाइन में ये जोश नाम यूज़ करते थे और ये मलियाबाद में पैदा हुए थे, तो जोश और प्लस मलियाबाद, Josh malih abadi के नाम से ये मशहूर हो गए। भले ही इनका रियल नेम क्या है, शब्बीर हसन खां, और तखल्लुस है जोश। पैदाइश कहाँ हुई है? तो लखनऊ के मलियाबाद का एक कस्बा है कवलहार, वहीं पर इनकी पैदाइश हुई थी अट्ठारह सौ छियानवे ईस्वी में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था बशीर अहमद खां और दादाजी का नाम था मोहम्मद अहमद खां और परदादाजी का नाम था फ़कीर मोहम्मद खां। ये तीनों जन जो है ना वो शायर थे, यानी कि आप यूँ कह सकते हैं कि Josh malih abadi ख़ानदानी शायर है, क्योंकि इनके ख़ानदान के सभी लोग शायर थे और इनका घरेलू जो माहौल था ना वो अदबी था, ठीक है, शायराना था। शुरुआत से ही शेर व शायरी करना स्टार्ट कर दिए थे। और याद रखिएगा, नासिख के शागिर्द थे शेख इमाम बख्श। ये भी क्वेश्चन पूछ देता है कि नासिख के शागिर्द का नाम क्या है, तो शेख इमाम बख्श। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उर्दू और फ़ारसी, उर्दू फ़ारसी और अरबी, ये तीनों लैंग्वेज की इब्तदाई तालीम घर पर ही इन्होंने हासिल की थी, यानी कि उर्दू, फ़ारसी और अरबी, ये तीनों लैंग्वेज का जो शुरुआती शिक्षा है इनको घर पर ही मिला था। ठीक है, उसके बाद से ये लखनऊ, अलीगढ़, सीतापुर और आगरा में सीनियर कैम्ब्रिज तक तालीम हासिल किए थे। कहाँ तक तालीम हासिल किए थे तो देख लीजिए, लखनऊ, अलीगढ़, सीतापुर और आगरा में ये सीनियर कैम्ब्रिज तक तालीम हासिल किए थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में इनकी शादी हो गई थी, किन से? तो अशरफ जहां बेगम से, जो कि मोहम्मद मुकीम खां की ये साहबजादी थी, यानी कि बेटी थी, लड़की थी। तो उन्नीस सौ चौदह में इनकी शादी हो गई और जैसे इनकी शादी हुई तो कुछ दिनों के बाद जो है ना इनके वालिद बशीर अहमद खां का इंतकाल हो गया, उनकी मौत हो गई। तो उस वक्त जो है ना अल्लामा इकबाल, अल्लामा इकबाल को तो आप लोग जानते ही हैं, जिस तरीके से Josh malih abadi जो है ना हिंदुस्तान यानी कि भारत देश को आज़ादी दिलाने के लिए लोग संघर्ष कर रहे थे, तो उस वक्त की, उस वक्त के मंज़र को अपनी नज़मों में उतारे हैं। बिल्कुल उसी तरीके से अल्लामा इकबाल भी जो थे ना वो भी बहुत बड़े शायर थे। सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तां हमारा, हम बुलबुले हैं इसके, ये गुलसितां हमारा, ये जो लाइन है ये अल्लामा इकबाल का ही है, आप लोग जानते होंगे। तो ये भी उस वक्त मौजूद थे और ये हमारे भारत देश के ऊपर बहुत सारी मतलब शेर व शायरी किए थे। और उस वक्त के मंज़र को देखें तो और विजुअली बात है ये भी अपने नज़मों में उतारे थे, ठीक है ना। शेर व शायरी अपने देश के प्रति जो है ना प्रेम को अपने शेर व शायरी में दर्शाए थे, उजागर किए थे, ठीक है। और इन्हीं का एक लाइन है कि वतन की फ़िक्र कर नादा मुसीबत आने वाली है, तेरी बर्बादियों के मशवरे हैं आसमानों में। वतन की फ़िक्र कर नादा मुसीबत आने वाली है, तेरी बर्बादियों के मशवरे हैं आसमानों में। न समझोगे तो मिट जाओगे ऐ हिंदुस्तान वालों, तुम्हारी दास्तां तक भी न होगी दास्तानों में। ठीक है, तो ये अल्लामा इकबाल का ही कहना है। और सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसके, ये गुलिस्तान हमारा, ये तो आप लोग सुने ही होंगे। तो अल्लामा इकबाल भी बहुत बड़े शायर थे और भारत देश को आज़ादी दिलाने के लिए जो संघर्ष किया जा रहा था, जो लड़ाइयाँ लड़ी जा रही थी, उसको भी इन्होंने अपनी नज़मों में उतारा है और बहुत ही खूबसूरत ढंग से उतारा है, ठीक है। तो अल्लामा इकबाल की सिफारिश पर ही जो है ना Josh malih abadi को नौकरी मिली थी। कहाँ पर? तो देखिए मैं लिख दी हूँ, हैदराबाद के दारुल तर्जमा में। अल्लामा इकबाल जो है वो महाराजा श्री कृष्ण प्रसाद को सिफारसी ख़त मिले थे और इन्हीं की सिफारिश पर जो है ना Josh malih abadi को मुलाजमत यानी कि नौकरी मिली थी, ठीक है। आज़ादी के बाद जो है ना Josh malih abadi Pakistan चले गए थे और इनका इंतकाल हो गया था 22 फरवरी 1982 ईस्वी को, याद रखिएगा। इनके नज़्म और नस्र की 2 दर्जन किताबें हैं, ठीक है, मतलब 2 दर्जन किताबें महफूज हैं। हालांकि इससे बहुत दो दर, दो दर्जन किताबों से भी बहुत ज़्यादा इनकी किताबें थीं, लेकिन अभी महफूज है 2 दर्जन किताबें नज़्म व नस्र दोनों की, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इनकी कुछ किताबों का भी नाम यहाँ पर दे दिया गया है, जैसे कि यादों की बारात, ये खुद नविश्त का किताब है। उसी तरीके से रूह अदब, नक्श व निगार, शोला व शबनम, जुनून व हिकमत, हर्फ व हिकायत, आयात व नगमात, सैफ़ व सबू वगैरह वगैरह, इनकी ढेर सारी किताबें हैं, जैसे कि मैं बता ही दी, 2 दर्जन किताबें महफूज है अभी तक Josh malih abadi की। तो I hope आप लोगों को Josh malih abadi के बारे में सारा डिटेल समझ में आ गया होगा। शॉर्ट कट करके मैं बोर्ड पर लिख दी थी, हालांकि अगर आप लोग बुक में देखेंगे तो इनके बारे में लंबा चौड़ा दिया गया है, ठीक है, तो उसको देखकर घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसी वजह से तो मैं बोर्ड पर शॉर्ट कट में लिख देती हूँ ताकि आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर या फिर इसका पीडीएफ भी टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया जाता है तो पीडीएफ लेकर रिवीजन करते रहें, हाईलाइट करके, अंडरलाइन करके, ठीक है। तो चलिए, अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, हालांकि इसका पीडीएफ भी टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया जाएगा। Gyapan Academy official Telegram channel का नाम है, अगर आप लोग सर्च करके ज्वाइन करना चाहते हैं तो सर्च करके ज्वाइन कर लीजिए, और नहीं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है ना इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है, लिंक पर क्लिक करके भी आप लोग ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ से आप लोग पीडीएफ ले सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आइए मैं आप लोगों को ये जो नज़्म है Shikaste zinda ka khwab, इसको पढ़कर हर एक लाइन का मानी बता देती हूँ। देखिए बहुत ही ज़बरदस्त ये नज़्म है, बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ में लिखा गया है और एकदम जोश जुनून भर जाने वाला है इस नज़्म को पढ़कर। देखिए Josh malih abadi का कोई भी शेर व शायरी हो, जोश जुनून भर देने वाला होता था, ठीक है। इनके नाम ही में है जोश, सोचिए, यानी कि जोश से भरा हुआ ये कविता मैं पढ़ती हूँ और आप लोग ज़रा ध्यान से सुनिएगा। लिखा हुआ है कि क्या हिंद का ज़िंदा कांप रहा है, गूंज रही है तकबीरें, उकताए हैं शायद कुछ कैदी और तोड़ रहे हैं जंजीरें। यहाँ पर बोला जा रहा है कि क्या बात है, हिंद का ज़िंदा कांप रहा है, यानी कि हिंदुस्तान का, भारत देश का जो कैदखाना है वो कांप रहा है, गूंज रही हैं तकबीरें, यानी कि नारे जो है ना भारत देश के देशवासियों के कानों में गूंज रहे हैं, उकताए हैं शायद कुछ कैदी और तोड़ रहे हैं जंजीरें, यानी कि अब जो कैदखाने के कैदी हैं, जिन मतलब जो हमारे भारत के देशवासियों को जो अंग्रेज़ कैदी बनाकर रखे हुए थे कैद खाने में, तो अब वो कैद खाने के कैदी जो है ना उकता गए हैं, उग गए हैं, और तोड़ रहे हैं जंजीरें, अपनी जंजीरों को अब वो तोड़ रहे हैं। दीवारों के नीचे आ आकर यूँ जमा हुए हैं जिंदानी, सीनों में तलातुम बिजली का, आंखों में झलकती शमशीरें। यहाँ पर बोला जा रहा है कि दीवारों के नीचे आ आकर यूँ जम, जमा हुए हैं जिंदानी। जिंदानी कहते हैं कैदी को, कैद खाने के कैदी को। तो बोला जा रहा है यहाँ पर कि दीवारों के नीचे, जो कैद खाने की दीवार है उसके नीचे आ आकर जमा हुए जिंदानी, यानी कि जितने भी कैदी हैं ना, सभी कैदी दीवारों के नीचे आकर इकट्ठा हो गए हैं, जमा हो गए हैं। सीनों में तलातुम बिजली का, आंखों में झलकती शमशीरें। उनकी सीनों में तलातुम बिजली है और आंखों में शमशीरें यानी कि तलवार जैसी चमक है, शमशीरें झलक रही हैं। भूखों की नज़र में बिजली है, तोपों के दहाने ठंडे हैं, तकदीर के लब को जुम्बिश है, दम तोड़ रही है तदबीरें। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जितने भी अब भूखे गरीब लाचार लोग हैं, अब वो भी इन अंग्रेज़ों से नहीं डर रहे हैं। अब उनके अंदर भी देश प्रेम जाग उठा है, अब वो भी निडर होकर तोप के सामने खड़े हो जा रहे हैं कि मारना चाहते हो हमको, लो मारो, हम अपने देश के लिए कुर्बान होने को भी तैयार हैं। ठीक है, उनके अंदर भी अब देश प्रेम जाग उठा है, अब मैं इन अंग्रेज़ों से नहीं डरता। ठीक है, और तोप के सामने भी निडर होकर खड़े हो जा रहे हैं और इस जज्बे, इस जोश और इस जुनून को देखकर जो है ना तोप भी ठंडा पड़ जा रहा है। तकदीर के लब को जुम्बिश है, दम तोड़ रही है तदबीरें। अब जो तकदीर का लब है, होंठ, अब वो भी कांप रहा है, वो भी लड़खड़ा रहा है कि अब पता नहीं क्या होगा। भारत देश के देशवासियों के अंदर देश प्रेम जाग उठा है और अंग्रेज़ के जितने भी चाल है ना, अब वो नाकामयाब होते जा रहे हैं। आंखों में गदा की सुर्खी है, बेनूर है चेहरा सुल्तां का, तखरीब ने परचम खोला है, सजदे में पड़ी है तामीरें। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो सुल्तान है, यानी कि उस वक्त भारत का सुल्तान राजा आप यूँ कह सकते हैं, अंग्रेज़ ही ना हुआ करता था, वायसराय आप यूँ कह सकते हैं कि, तो जो सुल्तान है ना, उसका चेहरा बेनूर हो चुका है, उसकी आंखों में एक तरह से डर दिखाई दे रही है। किसका डर? तो भारत देश के देशवासियों का डर दिखाई दे रहा है। वो देख रहा है कि देशवासियों के अंदर देश प्रेम जाग उठा है। ठीक है, तो इसी वजह से सुल्तान का चेहरा जो है ना वो बेनूर हो चुका है और जितने भी अंग्रेज़ों के चाल हैं वो नाकामयाब होते जा रहे हैं। क्या उनको खबर थी ज़ेर व ज़बर रखते थे जो रूह मिल्लत को, उबलेंगे ज़मीं से मारेसिया, बरसेंगी फलक से शमशीरें। यहाँ पर बोला जा रहा है कि क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी जो भारत देश के देशवासियों को इतनी तकलीफ़ दिए थे, इतना परेशान किए थे, यहाँ तक कि अपने सामने खड़ा भी नहीं होने दिया करते थे, ठीक है, ग़ुलाम बना के रख दिए थे। क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी कि एक दिन यही भारत देश के देशवासी ज़मीन से काला सांप बनकर बाहर निकलेंगे और फलक से यानी कि आसमान से शमशीरें यानी कि तलवार बन के बरसेंगे? क्या उनको खबर थी सीनों से जो खून चुराया करते थे, एक रोज़ उसी बेरंगी से झलकेंगी हज़ारों तस्वीरें? क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी जो सीनों से खून चुराया करते थे, यानी कि बहुत ज़्यादा कत्ल किए थे, भारत देश के देशवासियों का खून बहा दिया करते थे, ये अंग्रेज़, ठीक है। तो क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी कि एक दिन यही भारत देश के देशवासी उनके खून के प्यासे हो जाएंगे? क्या उनको खबर थी जो होठों पर कुफ्ल चढ़ाया करते थे, एक रोज़ उसी खामोशी से टपकेंगी दहकती तकरीरें? क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी जो होठों पर कुफ्ल चढ़ा दिया करते थे, यानी कि अपने सामने खड़ा होना तो दूर, बोलने भी नहीं दिया करते थे, होठों पर ताले लगा दिया करते थे, एक रोज़ उसी खामोशी से टपकेंगी दहकती तकरीरें। क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी कि उसी खामोशी से एक रोज़ गरम गरम दहकती दहकती हुई तकरीरें टपकेंगी? उनको खबर नहीं थी। अब हिंदुस्तान के लोग, भारत के लोग जो है ना जाग उठे हैं। संभलो कि वह ज़िंदा गूंज उठा, झपटो कि वह कैदी छूट गया। बोल रहे हैं कि संभलो, संभल जाओ कि वह ज़िंदा गूंज उठा है, वो कैद खाना जो है ना वो गूंज उठा है। झपटो कि वह कैदी छूट गया, वो कैदी जो है ना छूट गया। उठो कि वह बैठी दीवारें, अब तुम उठ जाओ क्योंकि वो दीवारें जो है ना बैठ चुकी हैं, कैद खाने कैद खाने की दीवारें जो है ना बैठ चुकी हैं। और दौड़ो कि वह टूटी जंजीरें, यानी कि अब दौड़ो, जंजीरें जो है ना वो टूट चुकी हैं। तो वही यहाँ पर बोला जा रहा है, अंग्रेज़ों को बोला जा रहा है कि संभलो कि वह ज़िंदा गूंज उठा, झपटो कि वह कैदी छूट गया, उठो कि वह बैठी दीवारें, दौड़ो कि वह टूटी जंजीरें, यानी कि जंजीरें जो है ना अब टूट चुकी है, अब तुम दौड़ो, ठीक है। और फाइनली यहाँ पर जो है ना चैप्टर नंबर 32 जो है कंप्लीट हो गया। ये नज़्म पढ़कर मैं आप लोगों को इसका मानी बता दी। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर इस नज़्म का कोई भी दो लाइन उठाकर आप लोगों के एग्जाम में पूछता है तशरीह करने के लिए तो आप लोग आसानी से तशरीह कर सकते हैं। और राइटर से किसी भी तरह का क्वेश्चन पूछेगा तो आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे, क्योंकि इनके बारे में जो भी डिटेल्स दिया गया था वो मैं आप लोग को बता ही दी। तो यहाँ पर फाइनली पूर्ण रूप से चैप्टर नंबर 32 कंप्लीट हो गया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर 33 के तरफ। अब आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं और चैप्टर नंबर 33 को कंप्लीट करते हैं, जिसका नाम है और इस चैप्टर का नाम सुनकर आप लोगों को लग रहा होगा कि इस चैप्टर में एक ऐसे शख्स के बारे में बात की गई है जो आवारा और नकारा फिर रहा हो, ठीक है, मतलब कि वो एक आवारा हो।
Awara.
तो बिल्कुल आप लोग सही सोच रहे हैं, इसमें एक ऐसे शख्स के बारे में ही बात किया गया है, एक ऐसे शख्स के बारे में ही बताया गया है जो आवारा फिर रहा है, और वो शख्स कोई और नहीं, इस चैप्टर के राइटर Mijaz lakhnavi खुद हैं। यानी कि ये जो नज़्म लिखा गया है, जो कविता है, ये Mijaz lakhnavi इस कविता की यानी कि इस नज़्म के शायर हैं और इस नज़्म में ये खुद के बारे में बता रहे हैं कि मैं शहर के रास्ते पर जो है ना आवारा और नकारा फिर रहा हूँ, दर बदर मारा फिर रहा हूँ, ठीक है। पूरी नज़्म मैं आप लोगों को पढ़कर उसका तशरीह करूँगी, आप लोग टेंशन फ्री रहिए। चलिए सबसे पहले Mijaz lakhnavi के बारे में समझते हैं, क्यों Mijaz lakhnavi जो है ना वो आवारा फिर रहे हैं सड़कों पे, क्यों नकारा फिर रहे हैं, आखिर इनके साथ हुआ क्या है। देखिए ये इनसे Mijaz lakhnavi जो है ना ये किसी लड़की से मोहब्बत कर बैठते हैं और इश्क में इनको नाकामयाबी मिलती है, जिसकी वजह से ये शराब पीना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। बदनामी तो चारों तरफ होती है, प्लस शराबनोशी भी करते हैं, यानी कि शराब भी पीते हैं।
इस वजह से ये दर बदर मारा फिर रहे हैं, ठीक है। चलिए मैं आप लोगों को बताऊंगी। सबसे पहले Mijaz lakhnavi के बारे में जो भी डिटेल्स दिया गया है वो मैं यहाँ पर बोर्ड पर शॉर्टकट में लिख दी हूँ। बहुत सारा भर भर के डिटेल्स दिया गया था, लेकिन शॉर्टकट की हूँ तो इतना हुआ है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं स्क्रीनशॉट लेने का मौका दूंगी। सबसे पहले समझिए, Mijaz lakhnavi का पूरा नाम जो है ना वो है इसरारुल हक मिजाज और इनकी पैदाइश हुई है उन्नीस अक्टूबर उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी को रदौली के मोहल्ला ख्वाजा हाल में। कहाँ पर? तो रदौली के मोहल्ला ख्वाजा हाल में। कब? तो उन्नीस अक्टूबर उन्नीस सौ ग्यारह को, ठीक है। और इसरारुल हक मिजाज इनका पूरा नाम है, फुल नेम है। वालिद का नाम था सिराजुल हक और दादाजी का नाम था चौधरी अहमद हुसैन। और ये अपने ख़ानदान के एक ऐसे शख्स थे जिन्होंने सरकारी नौकरी की थी, यानी कि यही अपने ख़ानदान के ऐसे शख्स थे जिन्होंने बाकायदा मेहनत करके सरकारी नौकरी सरकारी नौकरी हासिल किए थे। यानी कि सरकारी नौकरी करने वाले अपने ख़ानदान के ये पहले शख्स थे, पहले इंसान थे, ठीक है। तो इन्होंने सरकारी नौकरी भी हासिल किया था। इनको जो है ना जगन कहा जाता था बचपन में, क्योंकि बचपन में ये जाग जाग कर, रात भर जाग जाग कर पढ़ाई करते थे। इसी वजह से Mijaz lakhnavi को लोग क्या कहते थे? जगन कहते थे। इब्तदाई तालीम जो है ना, यानी कि शुरुआती शिक्षा इनको रदौली में ही हासिल हुई, जहाँ पर इनकी पैदाइश हुई थी। लेकिन आगे की तालीम हासिल करने के लिए ये वालिद के साथ लखनऊ चले गए, ठीक है। और लखनऊ में ही अमीनाबाद हाई स्कूल में इनका एडमिशन हुआ और वहीं से इन्होंने टेंथ क्लास का एग्ज़ाम पास किया, यानी कि मैट्रिक का इम्तहान पास किया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, वालिद यानी कि इनके जो पिताजी हैं सिराजुल हक, वो इस वो असिस्टेंट रजिस्ट्रार होकर आगरा चले गए। इनके वालिद यानी कि पिताजी कहाँ चले गए? आगरा चले गए असिस्टेंट रजिस्ट्रार होकर। और उन्नीस सौ उनतीस उन्नीस सौ उनतीस में Mijaz lakhnavi जो है ना वो सेंट जॉनिस कॉलेज से एफएससी में दाखिला ले लिए। एफएससी में इन्होंने एडमिशन करा लिया, लेकिन एफएससी में ये नाकामयाब हो गए, यानी कि एफएससी का जब एग्ज़ाम हुआ तो उसमें ये फ़ेल हो गए, नाकामयाब हो गए। नाकामी मतलब एफएससी में नाकाम होकर ये अलीगढ़ में आ गए और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से इन्होंने आर्ट्स सब्जेक्ट से बीए यानी कि ग्रेजुएशन करना स्टार्ट किया और उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में इन्होंने बीए पास करके एमए में दाखिला लिया। लेकिन जब एमए का एग्ज़ाम हुआ तो उसमें शरीक ही नहीं हो पाए, यानी कि एमए के एग्ज़ाम में ये बैठ ही नहीं पाए। और मतलब समझिए कि इनकी तालीम बीए तक ही है, क्योंकि एमए में एडमिशन हुआ था और एमए का एग्ज़ाम हुआ तो उसमें गए ही नहीं, तो समझिए कि इनकी तालीम कहाँ तक है, तो ग्रेजुएशन तक, ठीक है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में इन्होंने नज़में लिखी, मतलब कि जहाँ पर ये ग्रेजुएशन कर रहे थे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से आर्ट सब्जेक्ट से ये ग्रेजुएशन कर रहे थे, तो उस वक्त अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का जो माहौल है इनको बहुत ज़्यादा रास आया, वहाँ की फ़िज़ा जो है इनको बहुत ज़्यादा रास आई और वहीं पर खूबसूरत खूबसूरत बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन इन्होंने नज़में लिखे, यानी कि कविताएँ लिखें, ठीक है। उन्नीस सौ पैंतीस में ऑल इंडिया रेडियो में ये मुलाजिम होकर दिल्ली चले गए। उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में ये कहाँ काम करने लगे, तो ऑल इंडिया रेडियो में इनका नौकरी मिल गया और ऑल इंडिया रेडियो में मुलाजिम होकर ये दिल्ली चले गए और वहीं पर इनको क्या हुआ, एक ख़ातून से इश्क का रोग मिल गया। ठीक है, मतलब इन्होंने एक ख़ातून, एक लड़की से मोहब्बत कर बैठी और उस लड़की की यहाँ तक कि शादी भी हो गई दूस-, दूसरे से, मतलब कि इनको अपना मोहब्बत नहीं मिल पाया, इश्क में नाकामयाबी मिली। ठीक है, इस वजह से क्या हुआ, कुछ दिनों के बाद जो है ना ये लखनऊ वापस आ गए और शराब पीने लगे। शराब नोशी और इश्क में नाकामी जो है ना इनको कहीं का नहीं छोड़ा था। ठीक है, चारों तरफ तो इनकी बदनामी हुई ही थी और उसके बाद से ये शराब पीना स्टार्ट कर दिए थे। ठीक, और आगे बढ़ते हैं। देखिए यही होता है हाल, इसी वजह से मैं आप लोगों को पहले ही बोलती हूँ कि पहले ही संभल कर रही है। देखिए Mijaz lakhnavi के साथ क्या हुआ, इश्क में जब नाकामी मिली तो शराब पीना स्टार्ट कर दिए और उसके बाद से इनका चारों तरफ बदनामी हुआ और इनकी हालत देखिए अभी इन, इनका एंडिंग यानी कि मतलब कि इनकी मौत किस तरह से होती है ज़रा देखिए। 1940 में इनको नर्वस ब्रेकडाउन का हमला हुआ। Mijaz lakhnavi पर 1940 में पहली बार नर्वस ब्रेकडाउन का हमला हुआ, यानी कि इनके दिमाग जो है ना ठीक से काम नहीं कर रहा था। पहली बार नर्वस सिस्टम तो आप लोग पढ़े होंगे, जो हमारे पूरे बॉडी को कंट्रोल करता है, उस सिस्टम को कहते हैं नर्वस सिस्टम। ठीक है, और नर्वस सिस्टम का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है हमारा ब्रेन। ठीक है, तो नर्वस ब्रेक, नर्वस ब्रेकडाउन का 1940 में पहली बार इन पर हमला हुआ तो दिमाग इनका सही से काम नहीं कर रहा था, चीज़ें भूल जाया करते थे, कुछ भी बोलने लगते थे। उसके बाद से कुछ सालों के बाद दूसरा हमला हुआ। जब दूसरा हमला हुआ तो उसे संभले, उस हमले से संभले तो बम्बई गए थे, मतलब संभले थे, दवा वगैरह खाए थे तो कुछ कस ठीक था। तो उस हमले से संभलने के बाद ये बम्बई गए। बम्बई की सड़कों पर खूब नाचे गाए क्योंकि आज़ादी मिली थी हिंदुस्तान को। ठीक है, तो इस वजह से खूब नाचे गाए और 1951 में ये पाकिस्तान घूमने के लिए गए थे। वापसी के बाद 1951 में इन पर तीसरी मर्तबा जुनून का दौरा पड़ा और रांची के पागल खाने में ये 10 महीने रहे थे। देखिए 1951 में ये पाकिस्तान घूमने गए थे और पाकिस्तान से वापस आए तो वापसी के बाद 1952 में इनको, इन पर क्या हुआ, तीसरी मर्तबा जुनून का दौरा पड़ा, यानी कि नर्वस ब्रेकडाउन का फिर से हमला हो गया, जुनून का दौरा पड़ा और उसके बाद से ये पूरी तरीके से पागल हो गए। ठीक है, और तब इनको रांची के पागल खाने में ले जाकर रखा गया। 10 महीने तक ये रांची के पागल खाने में रहे थे, वहीं पर इनका इलाज चल रहा था। और 3 सितंबर 1955 ईस्वी को एक शराब खाने के छत पर उन्हें डबल निमोनिया हो गया और दिमाग की नसें फट गई। देखिए शराब खाने के छत पर ये थे, शराब पी रहे थे मदमस्त होकर। तो 3 सितंबर की बात है, 3 सितंबर 1955 को उसी शराब खाने के छत पर उन्हें डबल निमोनिया हो गया और दिमाग की नसें फट गई और इनका इंतकाल हो गया 5 दिसंबर 1955 ईस्वी को। सोचिए कितनी दर्दनाक मौत हुई थी, मतलब कि इस तरह से नहीं होना चाहिए था। हालांकि इनको शराब नोशी नहीं करनी चाहिए थी, शराब नहीं पीना चाहिए था, लेकिन अब अपने गम को भुलाने के लिए, दर्द को, अपनी तकलीफ़ को भुलाने के लिए जो है ना ये शराब पिया करते थे। और आखिरकार इनको देखिए क्या क्या हुआ था। तीन मरतबा तो सबसे पहले इनके नर्वस ब्रेकडाउन का हमला हुआ था, जो उनका दौरा पड़ने की वजह से जो है ये रांची के पागल खाने में बंद रहे थे। उसके बाद से शराब खाने की छत पर इन्हें डबल निमोनिया हो गया और दिमाग की नसें फट गई। इंतकाल पाँच दिसंबर उन्नीस सौ पचपन ईस्वी को, ठीक है। इनका एक मजमुआ कलाम है, किताब का नाम दिया गया है आहंग, जो कि उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में शाये हुआ था, ये याद रखिएगा। तो फाइनली बस इतना ही डिटेल्स जानना था Mijaz lakhnavi के बारे में, शॉर्ट कट करके मैं बोर्ड पर लिख दी थी। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ले सकते हैं स्क्रीनशॉट। हालांकि इसका पीडीएफ भी टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया जाएगा, तो वहाँ से भी आप लोग ले सकते हैं पीडीएफ। अदरवाइज़ आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए मैं आप लोगों को ये नज़्म पढ़कर उसका तशरीह कर देती हूँ, यानी कि मीनिंग बता देती हूँ कैसे जो है ना Mijaz lakhnavi अपने जज्बात का इजहार किए हैं, अपने गम को, अपने तकलीफ़ को इस नज़्म में उजागर किए हैं। ज़रा सुनिएगा ध्यान से। बोल रहे हैं Mijaz lakhnavi कि शहर की रात और मैं नाशाद व नकारा फिरूँ, जगमगाती जागती सड़कों पे आवारा फिरूँ, गैर की बस्ती है कब तक दर बदर मारा फिरूँ, ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशते दिल क्या करूँ। यहाँ पर Mijaz lakhnavi का कहना है कि शहर की रात है और मैं नाशाद व नकारा फिर रहा हूँ, जगमगाती जागती सड़कें हैं, यानी कि रात, शहर की रात की जो सड़कें हैं वो जगमगाती जागती हुई हैं, लाइटिंग सेटिंग की व्यवस्था आप लोग जानते हैं शहर में तो होती ही है। तो वही बोल रहे हैं कि शहर की रात है, जगमगाती जागती सड़कें हैं और उस पर मैं आवारा फिर रहा हूँ, ये गैर की बस्ती है, कब तक मैं दर बदर मारा फिरूँ, ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशते दिल क्या करूँ। अपने आप को कह रहे हैं Mijaz lakhnavi कि ऐ दर्द भरी दिल मैं क्या करूँ, और ऐ वहशत दिल, वहशत दिल कहते हैं घबराहट भरी दिल को, डरे हुए दिल को, भयभीत दिल को कहते हैं क्या वहशत दिल। तो वही बोल रहे हैं कि ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ दर्द भरी दिल क्या करूँ, ऐ घबराहट भरी दिल क्या करूँ। झिलमिलाते कुमकुमों की राह में जंजीर सी, रात के हाथों में दिन की मोहिनी तस्वीर सी, मेरे सीने पर मगर दहकी हुई शमशीर सी, ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशत दिल क्या करूँ। यहाँ पर बोल रहे हैं Mijaz lakhnavi कि शहर की रात के सड़कों पर जो बिजली के खंभे लगे हुए हैं ना, समान समान दूरी पर, यानी कि कुछ कुछ दूरी पर जो बिजली के खंभे लगे हुए हैं, तो जब उसको देखा जा रहा है ना तो एक जंजीर सी, एक चेन सा दिखाई दे रहा है, ठीक है। और रात के हाथों में दिन की मोहिनी सी तस्वीर सी, यानी कि बोला जा रहा है कि शहर की रात जो है इतनी लाइटिंग सेटिंग की व्यवस्था है कि रात में भी दिन की एक मोहिनी सी तस्वीर दिखाई दे रही है, ठीक है। मतलब कि ऐसा लग रहा है कि शहर की रात रात नहीं हो बल्कि दिन हो गई हो, ठीक है। तो वही बोला जा रहा है कि रात के हाथों में दिन की मोहिनी तस्वीर सी, मेरे सीने पर मगर दहकी हुई शमशीर सी, मेरे सीने पर क्या हुआ है, एक शमशीर सी, तलवार सी चल गई हो। यहाँ पर सभी लोग खुश हैं लेकिन मैं यहाँ पर नाशाद और नकारा फिर रहा हूँ, इसी वजह से मेरे दिल पर ऐसा लग रहा है कि तलवार चल गई हो। ऐ गमे दिल क्या करूँ, ऐ वहशते दिल क्या करूँ, ऐ दर्द भरी दिल क्या करूँ और ऐ घबराहट भरी दिल मैं क्या करूँ।
या पहली छाँव ये आकाश पर तारों का जाल, जैसे सूफ़ी का तसव्वुर जैसे आशिक का ख़याल, आह लेकिन कौन जाने कौन समझे जी का हाल, ए गमे दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ। यहाँ पर कहना है Mijaz lakhnavi का कि आकाश पर तारों का जाल है, ऐसा लग रहा है कि किसी सूफ़ी का तसव्वुर हो, किसी आ, किसी आशिक का ख़याल हो, मतलब कि आशिक जितने भी होते हैं वो रात में जो है ना तारों को देखा करते हैं, ठीक है। तो आकाश पर तारों का जाल, लेकिन आह कौन जाने कौन समझे मेरे जी का हाल, कि मेरे ऊपर क्या बीत रही है, मेरे दिल पर क्या बीत रही है, मेरे जी का हाल कौन जाने कौन समझे। ए गमे दिल क्या करूं, ए दर्द भरी दिल क्या करूं, और ए घबराहट भरी दिल क्या करूं। फिर वह टूटा एक सितारा, फिर वह छोटी फुलझड़ी, जाने किसकी गोद में आई यह मोती की लड़ी, हुक सी सीने में उठी, चोट सी दिल पर पड़ी, ए गमे दिल क्या करूं, ए वहशत दिल क्या करूं। यहाँ पर बोल रहे हैं Mijaz lakhnavi कि फिर वह टूटा एक सितारा, फिर वह छोटी सी फुलझड़ी, यानी कि आसमान में जो है ना फिर से छोटा सा सितारा जो है ना टूट चुका है और उसको फुलझड़ी बोल रहे हैं और मोती की लड़ी बोल रहे हैं। एक बार फिर से ध्यान से सुनिए, Mijaz lakhnavi यानी कि जो शायर हैं वो टूटते हुए सितारे को क्या कह रहे हैं, मोती की लड़ी और फुलझड़ी कह रहे हैं। तो वही बोल रहे हैं यहाँ पर कि सितारा जो है ना फिर से टूट चुका है, यानी कि फिर से वो, वो छोटी सी फुलझड़ी जो है ना या मोती की लड़ी जाने किसकी गोद में जाके गिरी। यानी कि ऐसा होता है ना कि तारे टूटते हैं तो मोती की लड़ी सी बन जाती है, ठीक है, चेन सी बन जाती है, तो उसको देखकर जो भी विश मांगा जाता है वो पूरा हो जाता है। ऐसा माना जाता है कि जो भी विश मांगो वो पूरा हो जाता है। तो इस टूटते हुए सितारे को देखकर मैं भी विश मांगा था कि मेरी मोहब्बत मुझको मिल जाए, लेकिन मेरा विश पूरा नहीं हुआ, ठीक है, मेरी ख्वाहिश पूरी नहीं हुई। अब फिर से वो टूटा हुआ सितारा जो है ना मुझे दिख रहा है, फिर से वो सितारा जो है ना टूटता है और मोती की लड़ी दिखाई दे रही है। अब पता नहीं ये टूटा हुआ सितारा जो है ना, ये जो मोती की लड़ी है, ये जो फुलझड़ी है, वो जाने किसकी गोद पर जा, किसकी गोद में जाके गिरी होगी। यानी कि पता नहीं कौन विश मांगा होगा जिसकी विश पूरी हो गई होगी। मतलब यहाँ पर कह रहे हैं Mijaz lakhnavi शायर कि मैं जब विश मांगा था तो मेरी विश तो पूरी नहीं हुई, मेरी मोहब्बत मुझको नहीं मिली, लेकिन फिर से सितारा टूट चुका है और फिर ये सितारा यानी कि ये जो मोती की लड़ी है पता नहीं किसकी गोद में जाके गिरी होगी। मतलब पता नहीं कौन है जो इतना खुशनसीब है जो विश मांगा होगा और उसकी विश पूरी हो गई होगी। हुक सी सीने में उठी, चोट सी दिल पर पड़ी, और जब मैं इस टूटते हुए सितारे को देखा तो फिर मुझको मेरी मोहब्बत याद आ गई और हुक सी सीने में उठी और चोट सी दिल पर पड़ी, चोट सी दिल पर पड़ी, यानी कि दिल पर चोट सा लगा। और ए गमे दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ, ए दर्द भरी दिल क्या करूँ, ए घबराहट भरा दिल क्या करूँ। रात हंस हंस कर ये कहती है कि मैं खाने में चल, फिर किसी शहनाज लाल रुख के काशाने में चल, यह नहीं मुमकिन तो फिर ए दोस्त वीराने में चल, ए गमे दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ। यहाँ पर शायर का कहना है कि रात जो है ना मुझसे हंस हंस कर ये कहती है कि ए दोस्त चल किसी शराब खाने में चलते हैं, अगर वहाँ पर पॉसिबल ना हो तो चल तेरे महबूब की गली में चलते हैं, तेरे महबूब के काशाने में चलते हैं। यह नहीं मुमकिन तो फिर ए दोस्त चल किसी वीराने में चलते हैं। अगर ये भी मुमकिन ना हो, ये भी पॉसिबल ना हो, तो ए दोस्त चल किसी खाली जगह पर चलते हैं, किसी वीराने पर चल, किसी वीराने में चलते हैं जहाँ कोई ना हो। ए दर्द भरी दिल क्या करूँ, ए घबराहट भरी दिल क्या करूँ। यहाँ पर जो है ना Mijaz lakhnavi इस नज़्म में अपनी घबराहट को दिखाए हैं, उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि वो क्या करें। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे क्या लिखा गया है। हर तरफ बिखरी हुई रंगीनियाँ रानाइयाँ, हर कदम पर इशरतें लेती हुई अंगड़ाइयाँ, बढ़ रही हैं गोद फैलाए हुए रुसवाइयाँ, ए गम दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ। यहाँ पर शायर का कहना है कि इस शहर में सभी लोग खुश हैं, सभी लोग खुश और शांति की ज़िंदगी बिता रहे हैं, एक दूसरे से बातें कर रहे हैं हंस हंस कर, सभी लोग खुश हैं, लेकिन हमारा हाल सुनिए, मैं लोगों की तरह खुश क्यों नहीं हूँ? मेरी ज़िंदगी में तो रुसवाइयाँ ही बढ़ती चली जा रही हैं, मेरी ज़िंदगी में बदनामियाँ ही फैलती चली जा रही हैं, मेरी ज़िंदगी में इतनी दुख, इतना दर्द और इतना गम क्यों भरा हुआ है, इतनी तकलीफ़ें क्यों हैं हमारी ज़िंदगी में? मैं लोगों की तरह खुश क्यों नहीं हूँ? बाकी जितने भी लोग हैं कितने खुश हैं यहाँ पर, लेकिन हमारे ज़िंदगी में रुसवाइयाँ ही फैलती चली जा रही हैं। ऐ दर्द भरी दिल क्या करूँ, ऐ घबराहट भरी दिल क्या करूँ। अपने दिल से पूछ रहे हैं कि अब मैं क्या करूँ। मुंतज़िर है एक तूफ़ान बला मेरे लिए, अब भी जाने कितने दरवाज़े हैं वह मेरे लिए, पर मुसीबत है मेरा अहद वफ़ा मेरे लिए। ऐ गम दिल क्या करूँ, ऐ वहशत दिल क्या करूँ। जी में आता है कि अब अहद वफ़ा भी तोड़ दूँ, उनको पा सकता हूँ मैं यह आसरा भी तोड़ दूँ, हाँ मुनासिब है यह ज़ंजीर हवा भी तोड़ दूँ। ऐ गम दिल क्या करूँ, ऐ वहशत दिल क्या करूँ। यहाँ पर शायर का कहना है कि मुंतज़िर है एक तूफ़ान बला मेरे लिए, मेरे लिए जो है ना एक बला की तूफ़ान मुंतज़िर है, यानी कि इंतज़ार कर रहा है। हमारे ज़िंदगी में बला का तूफ़ान आने वाला है, बला आने वाली है, अभी जाने कितने दरवाज़े हैं वहाँ मेरे लिए, यानी कि अभी भी न जाने कितने दरवाज़े, मुसीबत के दरवाज़े हमारे लिए खुले हैं। मुसीबत से तो मुसीबत का मुझसे वफ़ा है, लेकिन जी में आता है कि मैं इस अहद वफ़ा को भी तोड़ दूँ। ठीक है, उनको पा सकता हूँ, ये आसरा भी छोड़ दूँ, मैं अपनी मोहब्बत को पा सकता हूँ, ये जो मैं आसरा लगाए बैठा हूँ इस आसरा को भी तोड़ दूँ, हाँ मुनासिब है ये ज़ंजीर हवा भी तोड़ दूँ। जिन लोगों से भी मेरा रिश्ता है, मन कर रहा है कि उन उन सभी रिश्तों को मैं तोड़ दूँ, ये हवा से मेरा रिश्ता है, इस रिश्ते को भी मैं तोड़ दूँ। ए दर्द भरी दिल क्या करूँ, ए घबराहट भरी दिल क्या करूँ। एक महल की आड़ से निकला हुआ पीला महताब, जैसे मुल्ला का इमामा, जैसे बनिए का किताब, जैसे मुफलिस की जवानी, जैसे बेवा का शबाब। ए गम दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ। दिल में एक शोला भड़क उठा है आखिर क्या करूँ, मेरा पैमाना छलक उठा है आखिर क्या करूँ, ज़ख़म सीने का महक उठा है आखिर क्या करूँ, ए गम दिल क्या करूँ।
ए वहशत दिल क्या करूँ। यहाँ पर शायर की बेचैनी दिखाई दे रही है, वो घबराए हुए हैं, बेचैन हैं और बोल रहे हैं कि महल के आड़ से एक पीला महताब, एक पीला चांद निकला हुआ है, जैसे लग रहा हो कि वो मुल्ला का इमामा हो, जैसे लग रहा हो बनिए का किताब हो, जैसे मुफलिस की जवानी, जैसे बेवा का शबाब। दिल में एक शोला सा भड़क उठा है, आखिर मैं क्या करूं। मतलब यहाँ पर शायर जो है ना अपने आप को बोल रहे हैं कि दिल में एक शोला सा भड़क उठा है, आखिर मैं क्या करूं, मेरा सब्र का पैमाना जो है ना वो छलक उठा है, अब मैं क्या करूं। सब्र करते करते मैं थक गया हूँ, सब्र की भी एक सीमा होती है, उस सीमा को भी मैं पार कर गया हूँ, अब अब मैं आखिर क्या करूं। ज़ख्म सीने का महक उठा है, आखिर क्या करूं, मेरे सीने का जो ज़ख्म है वो भी महक उठा है, मैं क्या करूं। ए दर्द भरी दिल क्या करूं, ए वहशत, ए घबराहट भरी दिल क्या करूं। जी में आता है या मुर्दा चांद तारे नोच लूं, इस किनारे नोच लूं, उस किनारे नोच लूं, एक दो का जिक्र क्या, सारे के सारे नोच लूं, ए गमे दिल क्या करूं, ए वहशत दिल क्या करूं। यहाँ पर बोल रहे हैं शायर कि जी में आता है कि जो मुर्दा चांद तारे हैं, आसमान में जो चांद तारे हैं, इनको मैं नोच लूँ, इस किनारे नोच लूँ, उस किनारे नोच लूँ, और एक दो का जिक्र क्या, सारे के सारे चांद तारे मैं नोच लूँ। ठीक है, मतलब यहाँ पर अपनी घबराहट को दिखाए हैं, बेचैनी को दिखाए हैं। मुफलिसी और यह मुज़ाहिर है नज़र के सामने, सैकड़ों सुल्तान जाबिर है नज़र के सामने, सैकड़ों चंगेज़ व नादिर है नज़र के सामने, ए गमे दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ। यहाँ पर कहना है कि इस दुनिया में जो लोग कमज़ोर दिखाई देते हैं, जो अपने लिए आवाज़ नहीं उठा पाते हैं, उन्हीं से लोग छीनने की कोशिश करते हैं। मैं भी उसी तरीके से हूँ, लोग मुझको कमज़ोर समझते हैं और मेरे पास जो कुछ भी है वो छीनने में लगे हुए हैं। मेरी मोहब्बत भी मुझसे छीन गई, मेरे पास जो कुछ भी है, मतलब यहाँ पर जितने भी लोग हैं ना, सभी लोग मेरे लिए चंगेज़ खान की तरह हैं। सुल्तान, सैकड़ों सुल्तान जाबिर है नज़र के सामने, सैकड़ों चंगेज़ व नादिर है नज़र के सामने, यानी कि मेरे नज़र के सामने जितने भी लोग हैं ना, मेरे लिए चंगेज़ खान की तरह है, जो कि सिर्फ मेरी सामान, मेरी चीज़ों को छीनने में लगे हुए हैं। लेके एक चंगेज़ के हाथों से खंजर तोड़ दूँ, ताज पर उसके दमकता है जो पत्थर तोड़ दूँ, कोई तोड़े या ना तोड़े मैं ही बढ़कर तोड़ दूँ। ए गमे दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ। यहाँ पर कह रहे हैं कि मन तो करता है कि चंगेज़ के हाथों में जो खंजर है उसको लेकर मैं तोड़ दूँ, ताज पर उसका जो दमकता हुआ पत्थर है ना उसको तोड़ दूँ, कोई तोड़े या ना तोड़े मैं ही बढ़कर तोड़ दूँ। ए गमे दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ, बढ़ के इस इंद्र सभा का साज व सामा फूक दूँ, इसका गुलशन फूक दूँ, उसका शबिस्तान फूक दूँ, तख्त सुल्तान क्या मैं सारा कसर सुल्तान फूक दूँ। ए गमे दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ। यहाँ पर शायर कह रहे हैं कि जी तो करता है कि सुल्तान का जितना भी साज व सामा है उसको मैं फूक दूँ, इसका गुलशन फूक दूँ, उसका शबिस्तान फूक दूँ, तख्त सुल्तान क्या मैं सारा कसर सुल्तान फूक दूँ। यानी कि सुल्तान का सिर्फ तख्त व ताज क्या, उसका सारा महल, सारा साज व समा फूक देना चाहता हूँ, इस पूरी दुनिया को मैं जला देना चाहता हूँ ताकि सभी लोग बराबर हो जाए। ठीक है, जिससे ये मोहब्बत करते थे उससे शादी नहीं हो पाई सिर्फ जात पात के भेदभाव के कारण। ठीक है ना, इस वजह से यहाँ पर शायर कह रहे हैं कि जी तो करता है कि सुल्तान का तख्त व ताज क्या सब उसका महल फूक दूँ, सभी को मतलब सब कुछ जलाकर मैं बराबर कर देना चाहता हूँ ताकि सभी लोग बराबर हो जाएं।
ठीक है। ये जो जात पात को लेकर भेदभाव किया जाता है, ऊंच नीच का भेदभाव, ये सब कुछ खत्म हो जाए, सभी लोग बराबर हो जाए। मैं सबको फूंक देना चाहता हूँ, ठीक है, ताकि सब लोग बराबर हो जाए, ठीक है। और ए गमे दिल क्या करूँ, ए वहशत दिल क्या करूँ, अपने दिल से बोल रहे हैं कि ए गमे दिल, ए दर्द भरी दिल क्या करूँ और ए घबराहट भरी दिल क्या करूँ। फाइनली यहाँ पर चैप्टर नंबर 33 कंप्लीट हो गया। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। स्क्रीनशॉट तो आप लोग ले ही चुके हैं। यहाँ पर हम लोग लगातार दो चैप्टर कंप्लीट किए, चैप्टर नंबर 32 और 33, यानी कि 32 और 33, दोनों चैप्टर कंप्लीट हो गया। कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि मज़ा आया कि नहीं, जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ समझ में आया है कि नहीं। अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर करना है अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। अपने तक सीमित ना रखें वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करें। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना है, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।